लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले भारत को वर्ल्ड कप दिलाने में तो टीम के हर खिलाडी का यूगदान रहा है लेकिन आज हम आपको भारतीय नित्रहीन क्रिकेट टीम के ऐसे खिलाडी के बारे में बताएंगे जिन्होंने भारत को 1998 में नेत्रहीन वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल में ले जाने में महत्वपून भूमिकाने भाई थी 1998 में भारतीय नित्रहीन क्रिकेट टीम को वर्ल्ड कप के से मी फाइनल तक ले जाने वाले खिलाडी भाला जी डामोर आज अपने गाउं में भैंस चराने को मजबूर है डामोर पहले नित्रहीन वर्ल्ड कप के मैन आफ दसीरिज थे आज भी भारत की ओर से सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड उनके नाम है उन्होंने 125 मैट में 150 विकेट लिए और 3125 रन बनाए वे भारतीय टीम में अल्राउंडर के रूप में खेलते थे भारत को 1998 वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल में दक्षिन अफ्रीका के हाथों हार जेलनी पड़ी थी टीम की इस काम्याबी के बाद ततकालीन राष्ट्रपती के आरनारायनन ने उन्हें समानित भी किया था वे पूरी तरह से नेत्रहीन हैं और उन्होंने आठ अंतराश्ट्रिय मैच भी खेले थे वे बताते हैं कि वर्ल्ड कप के बाद मुझे उम्मीद थी कि एक नौकरी मिल जाएगी लेकिन मुझे खेल या विशेश योगेजन किसी भी कोटे से नौकरी नहीं मिली कई सालों बाद गुजरात सरकार से प्रशंसा प्रमान मिला आज वे अरावली जीले के गाव पिट्राना में अपने भाई के साथ एक एकर जमीन पर खेती कर घर चलाने की कोशिश करते हैं इस से उनके परिवार की जरूरतें पूरी नहीं होती और दूसरी जगे शारीरे कमजोरी के चलते काम नहीं मिलता उनकी पत्नी अनुखेतों में मजदूरी करती है दोनों का एक चार साल का बेटा भी है National Association for Blind के उपाध्यक्ष भास्क कर में इता बताते हैं कि भारती ये नेतरहीन टीम को भाला जी जैसा और कोई ओल राउंडर नहीं मिला वर्ल्ड कप के दोरान साथी खिलाडी उन्हें सचिन तिंदूल कर बुलाते थे बारह वींपास भाला जी कभी कभार पास के शहर इडर जाते हैं जहां वे नेतरहीन स्कूल में मामूली फीस पर छात्रों को कोचिंग देते हैं पूरा मिलाकर उनके परिवार की मासे कमाई तीन हजार रुपे है जबकि 17 साल पहले 1998 वर्ल्ड कप में उन्हें 5000 रुपे का नकद देना मिला था